IVF में प्रेगनेंसी आने के बाद क्या करना चाहिए? मींस पहले आपने अपना embryo transfer किया, embryo transfer करने के बाद 15 डेज़ के बाद आपकी बीटा HCG की रिपोर्ट आती है। बीटा HCG की report is like a report card for you. अब अगर वो रिपोर्ट पॉजिटिव आती है तो आपको बहुत खुशी हो जाती है कि चलो मैं प्रेग्नेंट हो गई, पर ऐसा नहीं होता है हर केस में, बिकॉज बहुत बार क्या होता है वो बीटा HCG हमें फिर से रिपीट करना पड़ता है देखने के लिए आफ्टर 72 आवर्स या वो ग्रो कर रहा है कि नहीं। ये इस तरह की ग्रोथ होती है जैसे अगर कोई फीमेल मान लीजिए नॉर्मली प्रेग्नेंट हो जाती है, नॉर्मल प्रेगनेंसी के बाद भी उसको अपने अल्ट्रासाउंड्स कराने पड़ते हैं देखने के लिए कि उसका बच्चा ग्रो कर रहा है कि नहीं। सेम चीज़ IVF में भी है, बिकॉज हम बहुत अर्ली स्टेज से मॉनिटरिंग शुरू करते हैं और पेशेंट्स को मेडिसिन चलती होती हैं, तो हम चाहते हैं कि हर 72 आवर्स पे पेशेंट अपने बीटा HCG करें, जिससे हमें आइडिया लगता है कि किस तरह से वो बीटा HCG आगे बढ़ रहा है। अब उनमें दो तरह की चीज़ होती है, अगर बीटा HCG ठीक से आगे नहीं बढ़ रहा है प्रॉपर वे में, उस केस में पेशेंट को इक्टॉपिक होने के बहुत हाई चांसेस होते हैं। जब से IVF स्टार्ट हुआ है तब से इक्टॉपिक और हेट्रोटॉपिक प्रेगनेंसी दोनों के चांसेस बढ़ गए हैं। इक्टॉपिक मीन्स आपका जो सैक है वो यूट्रस के कैविटी के अंदर नहीं है, बाहर कहीं और लोकेटेड है। हेट्रोटॉपिक का मतलब है कि एक सैक यूट्रस के कैविटी के अंदर है जहां उसको होना चाहिए और एक कहीं और है। दोनों ही चीज़ें पेशेंट के लिए अच्छी नहीं होती हैं और हमें उसमें सर्जरी करने की रिक्वायरमेंट हो सकती है। तो इस तरह से पेशेंट को अपने IVF स्पेशलिस्ट के पास इसलिए फॉलो अप करना बहुत ज़रूरी है। हो सकता है आपको कोई स्पॉटिंग हो, क्योंकि आपके बहुत सारे मेडिसिन चलते होते हैं जो कि ब्लड थिनर्स होते हैं, तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप फॉलो अप में रहो, क्योंकि आपको इन्फेक्शन होने का भी रिस्क ज़्यादा होता है। इन्फेक्शन होने का रिस्क ज़्यादा इसलिए नहीं होता है क्योंकि आपने IVF कराया है, इसलिए होता है क्योंकि आप प्रेग्नेंट हो। एक प्रेगनेंसी का स्टेट होता है वो खुद ही अपने में आपका जो इम्यून है उसको सप्रेस कर देता है। क्योंकि आप अगर देखोगे गवर्नमेंट के गाइडलाइंस देखो या किसी एक नॉर्मल आप एक ड्रग की पर्ची उठा के देख लो, उसमें भी लिखा होता है कि not to be taken in pregnancy and lactation, या गवर्नमेंट बोलती है कोविड का ये होगा लेकिन ये प्रेगनेंसी और लैक्टेशन वाले भी इससे दूर रहें। तो ये इस तरह की चीज़ होती है। इसमें ये नहीं कि आपने IVF से प्रेगनेंसी कराई या नॉर्मल कराई, उसके बाद जब आ भी जाती, मान लीजिए धड़कन आ गई, कार्डियक एक्टिविटी आ गई, फिर धड़कन देखनी होती है, धड़कन के बाद भी आगे देखना बहुत ज़रूरी है। 12 वीक्स तक का जो टाइम होता है किसी भी प्रेग्नेंट लेडी के लिए बहुत डेंजरस होता है। इसीलिए मेरी सबसे ये रिक्वेस्ट है जो भी ये वीडियो देख रहे हैं कि अपनी जब वो IVF कराते हैं, एक बीटा HCG पॉजिटिव आता है, तो वो ऐसा नहीं कि बहुत या तो खुश हो जाएं या बहुत डिप्रेस्ड हो जाएं, बिकॉज पहले उस बीटा HCG को सिमेट्रिकली उसको ग्रो करना बहुत ज़रूरी है दिखाने के लिए कि हाँ वो बेबी नॉर्मली है। बहुत बार बायोकेमिकल प्रेगनेंसी होता है या बहुत बार मिसकैरेज हो जाते हैं आगे जा कर के, वो सबको फिर किस तरह से अवॉइड करना है वो एक अलग चीज़ है। पर अभी ये है कि आपको फॉलोअप में रहना, मेडिसिन्स खाना बहुत इंपॉर्टेंट है और आपकी कोई भी जो वो होती है, जो प्रिकॉशंस होती हैं वो बंद नहीं होती हैं। बीटा HCG पॉजिटिव आ जाता है तो वो सेम चलती रहती हैं, एटलीस्ट ट्वेल्व वीक्स तक आपको करनी होती हैं वो सारी चीज़ें। आपको यह जानकारी मैं इसलिए दे रही हूँ क्योंकि कभी भी अगर आपको IVF कराना पड़े तो आपको उसके बारे में सारी नॉलेज होनी चाहिए, जिससे कि आपको कभी कोई परेशानी नहीं हो। बने रहें हमारे साथ, हम रखें आपका ख्याल।